नमस्कार साथियों, आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने इस official YouTube channel SSG Gurukul पर। जैसे ही हमने आपको हिंदी में साहित्य अकेडमी पुरस्कार सारे याद करवाए थे, 25 पुरस्कार आपको लाइन से याद करवाए थे, समय याद करवाया था, उनकी रचनाएं याद करवाई थी। वैसे अब मौका मिला है आपको gyanpith puraskar याद करवाने का। तो आपका पेपर लगा हुआ है और gyanpith puraskar आप बड़ा खोज रहे हैं, पूरे यूट्यूब पे खोज डाले होंगे और सबने फर्जी तरीके से बताया है जो दो दिन के बाद आप भूल भी जाएंगे। लेकिन आज मैं आपको जो बताने वाला हूं वो आजीवन आपको याद रखना पड़ेगा, है ना, और याद हो जाएगा, विश्वास मानिए। तो चलिए क्लास को प्रारंभ करते हैं। इस 20 मिनट की क्लास में आपको gyanpith puraskar सारे याद होने वाले हैं। तो जिनके पास पेड बैच है वो तो बिल्कुल बढ़िया है, जो जिनके पास नहीं है वो यूट्यूब पर ये क्लास हम आपके डाल देंगे 20 मिनट की, आप इसको आराम से देखिएगा। तो यहां पर आज हम लोग बात करने वाले हैं gyanpith puraskar की। बच्चों, हमारा पढ़ाने का तरीका थोड़ा सा अलग है। मैं सीधे सीधे ऐसा नहीं कि ट्रिक बताई और आगे बढ़ गए, पूरी बातें करेंगे, है ना, जितने भी क्वेश्चन पेपर में आ सकते हैं। आज के बाद आपको gyanpith puraskar याद करने की जिम्मेदारी नहीं होगी, क्योंकि आप कहेंगे जब भी ज्ञानपीठ से आएगा मैं उसको उत्तर कर लूंगा। gyanpith puraskar यह भारत का, यह भारत का सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार है। यह भारत का सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार है, भारत का सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार। सबसे पहला क्वेश्चन। फिर दूसरा प्रश्न, फिर दूसरा प्रश्न, इसकी स्थापना वर्ष 1961 है। gyanpith puraskar की जो स्थापना है, इसकी स्थापना 1961 में हुई थी। इस पुरस्कार के तहत जो भी व्यक्ति ये पुरस्कार जीतता है उसको अभी तो 11 लाख रुपए दिए जा रहे हैं, है ना। हालांकि आगे चलकर जब आप 3-4 साल, 5 साल, 10 साल बाद देखेंगे तो ये पुरस्कार बढ़ा दिया जाएगा, तो टेंशन नहीं लेना है कि अरे सर आपने गलत बता दिया, है ना। तो अभी वर्तमान में 11 लाख रुपए दिए जा रहे हैं और एक वाग्देवी की प्रतिमा और प्रशस्ति पत्र भी दिया जा रहा है। वाग्देवी मतलब क्या? सरस्वती माता की एक मूर्ति दी जा रही है। अब यहां पर आगे बढ़ते हैं। यह पुरस्कार, है ना, यह पुरस्कार या यह पुरस्कार कुल 23 भाषाओं में दिया जाता है। यह पुरस्कार कुल 23 भाषाओं में दिया जाता है। अब ये 23 भाषाएं हैं वो कौन सी हैं? ये 23 जो भाषाएं हैं बच्चों वो कौन सी हैं? तो आप कह देंगे 23 भाषाओं में जो 22 भाषाएं हैं, 23 भाषाओं में ये जो 22 भाषाएं हैं इनका जिक्र संविधान की 8वीं अनुसूची में किया गया है। इनका जिक्र संविधान की 8वीं अनुसूची में किया गया है, संविधान की 8वीं अनुसूची में। और जो एक अन्य भाषा है, एक अन्य भाषा है, ये आपकी हो जाएगी अंग्रेजी भाषा। तो पहले तो अंग्रेजी भाषा में नहीं दिया जाता था, लेकिन 2016 से चर्चा हो रही थी कि इसको जोड़ा जाए और अंत में अंग्रेजी भाषा भी अब जोड़ दी गई। अब जब अंग्रेजी भाषा जोड़ दी गई तो यहां पर अगला प्रश्न बन जाएगा कि बताइए, है ना, पहले अंग्रेजी लेखक कौन है? पहले अंग्रेजी लेखक लेखक जिनको Gyanpith Puraskar मिला, पहले अंग्रेजी लेखक जिन्हें Gyanpith Puraskar मिला, Gyanpith Puraskar मिला। तो पहले अंग्रेजी लेखक जिनको Gyanpith Puraskar मिला उनका नाम है, आपने नाम सोच भी लिया होगा, अगर नहीं सोच पाए हो अभी भी तो इसका मतलब तैयारी बहुत बेकार है, है ना, तो हो जाएगा अमिताभ घोष। अगर यही प्रश्न पूछा जाए कि पहले व्यक्ति जिनको Gyanpith Puraskar मिला, पहले व्यक्ति, पहले व्यक्ति जिन्हें Gyanpith Puraskar मिला, जिन्हें Gyanpith Puraskar दिया गया, Gyanpith Puraskar मिला, तो आप कहेंगे देखिए स्थापना तो 1961 में हुई थी, Gyanpith Puraskar की जो स्थापना हुई थी वो तो 1961 में हुई थी, लेकिन जो पहला पुरस्कार दिया गया था वो आपका 1965 में दिया गया था, है ना। तो पहले व्यक्ति जिनको Gyanpith Puraskar मिला तो आप कह देंगे 1965 में, में मलयालम भाषा के प्रसिद्ध, मलयालम, मलयालम भाषा के प्रसिद्ध, मलयालम भाषा के, के प्रसिद्ध कवि, प्रसिद्ध कवि जिन्हें the great poet के नाम से जाना जाता है, जी शंकर कुरूप, प्रसिद्ध कवि जी शंकर कुरूप, जी शंकर कुरूप। और इनकी कृति कौन सी है? ओडक्कुझल, ओडक्कुझल। तो ओडक्कुझल के लिए इनको Gyanpith Puraskar पहला दिया गया और जी शंकर कुरूप जी को हम लोग the great poet के नाम से जानते हैं। इनको हम लोग the great poet, the great poet. प्रश्न आपसे पूछा जाएगा ऐसे कौन से व्यक्ति हैं जिन्हें the great poet के नाम से जाना जाता है और इनको है ना साहित्य अकेडमी, सॉरी इनको Gyanpith Puraskar से भी नवाजा गया है, तो आपका आंसर आ जाएगा जी शंकर कुरूप। पहली महिला, पहली महिला, महिला जिन्हें, जिन्हें Gyanpith Puraskar मिला, पहली महिला जिन्हें Gyanpith Puraskar मिला, तो पहली महिला बंगाली भाषा में दिया गया है, बंगाली भाषा मिलेगा इनको, है ना, बंगाली भाषा में, जिनका नाम क्या है भैया? आशापूर्ण देवी। बंगाली भाषा के लिए दिया गया था इनको आशापूर्ण देवी, बंगाली लेखक है ये आशापूर्ण देवी। तो ये हो गया आपका इतने क्वेश्चन। अब हम लोग बात करते हैं जिसके लिए आपने वीडियो सर्च किया है, Gyanpith Puraskar याद करने की ट्रिक क्या है, है ना। तो अभी बेसिकली हम लोग हिंदी भाषा में Gyanpith Puraskar याद करने की ट्रिक देख रहे हैं हिंदी भाषा में। तो मैं आपको बता देता हूं, यहाँ पे पहले एक क्वेश्चन लिख लेते हैं, स्लाइड भर लेते हैं, इसके बाद ट्रिक ट्रिक खेलते हैं, है ना। तो हिंदी भाषा में, हिंदी भाषा में, भाषा में पहला Gyanpith Puraskar, हिंदी भाषा में प्रथम Gyanpith Puraskar, Gyanpith Puraskar किसको मिला था? तो आप कह देंगे सुमित्रा नंदन पंत जी को मिला। किसको मिला? सुमित्रा नंदन सुमित्रा नंदन पंत जी को मिला 1968 में। कृति है इनकी चिदम्बरा। किसके लिए मिला था? चिदम्बरा के लिए मिला था। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, जिसके लिए आपने वीडियो सर्च किया है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करेंगे, शेयर जरूर करेंगे अपने दोस्तों को, है ना, और शेयर करेंगे लाइक करने के बाद साथ आप अगर कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, UP triple S C, UP police, UPSI, railway या कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे क्लासेस यहाँ पर चलते हैं। और पेड बैच ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें। SSG gurukul के ऐप में free PDF, free mock test सब कुछ आपके लिए अवेलेबल है। एक बार आपने, आपने SSG gurukul में पढ़ना शुरू कर दिया तो आपको कहीं पर भी क्लास समझ में नहीं आएगी, इस बात की तो गारंटी देते हैं। चलिए, तो gyanpith puraskar याद करने की ट्रिक, तो हिंदी भाषा, हिंदी भाषा में gyanpith puraskar, हिंदी भाषा में gyanpith puraskar देखते हैं। तो अभी तक, अभी तक याद रखिएगा, अभी तक, अभी तक 11 व्यक्तियों को, अभी तक 11 व्यक्तियों को, को हिंदी भाषा में यह पुरस्कार मिला है। अभी तक 11 व्यक्तियों को हिंदी भाषा में यह पुरस्कार मिला है, यह पुरस्कार मिला है, यानी 11 व्यक्ति अभी तक हैं। अभी धीमे धीमे आगे बढ़ेंगे तो ये जुड़ते चले जाएंगे, तो अपने नोट्स में आप जोड़ लीजिएगा। अब सीधे ट्रिक याद करते हैं, सूत्र क्या है या ट्रिक क्या है। तो सूत्र आप आराम से देखिएगा, आराम से हमने लिखा, देखिएगा, दन दिन, दन दिन दान देवी। क्या लिखा? दन दिन दान देवी। क्या बोला हमने? दन दिन दान देवी। फिर से बोलिए, दन दिन दान देवी। फिर उसी के आगे आप ना को पहले ले आइए, नर नर निर नार। अब नेवी तो लिख नहीं पाएंगे तो देवी के बाद नर निर नार याद रखेंगे। दन दिन दान देवी, नर निर नार, ये दो याद हो गए। इसके बाद लास्ट, इसके बाद लास्ट अमृत लाल, अमृत लाल के द्वार सोए, अमृत लाल के द्वार पर सोए। बस ये हो गया। तो दन दिन दान देवी, नर निर्नार, अमृत लाल के द्वार सोए। अब ट्रिक को भी याद करने के लिए थोड़ा सा दिमाग तो लगाना ही पड़ता है, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे, थोड़ा सा, बाकी समय भी अभी याद करवाएंगे, कृतियां भी याद करवाएंगे। उसके पहले मैं आपको एक और बात बता देना चाहता हूं, उसके पहले मैं आपको एक और बात बता देना चाहता हूं कि यह पुरस्कार, यहां पर लिख देते हैं, यह पुरस्कार, यह पुरस्कार 1965 से लेकर पैंसठ से 1982 तक तक एकल कृति के लिए दिया जाता था। एकल कृति मतलब जो भी लेखक या कवि हैं उनकी एक रचना के लिए दिया जाता था। यह पुरस्कार 1965 से 1982 तक एकल कृति के लिए, एकल कृति के लिए दिया जाता था, दिया जाता था, जाता था। लेकिन, लेकिन 1982 से, 1982 से अब यह, अब यह संपूर्ण कृति के लिए दिया जाता है, संपूर्ण साहित्य की कृति के लिए दिया जाता है, संपूर्ण साहित्य कृति में दिया जाता है। याद रखना है आपको, दिया जाता है। तो यानी 1982 से पहले पहले जिसको मिला है, है ना, उसके लिए आप रचनाएं भी याद करेंगे कि किस लेखक को या किस कवि को किस रचना के लिए मिला। फिर इसके बाद 1982 के बाद आपको किसी लेखक की रचना नहीं याद रखनी पड़ेगी, सीधे संपूर्ण साहित्य के लिए दिया जाता है, नॉर्मल सी बात। अब दन दिन दान देवी, तो दन दिन दान देवी, तो चलिए नोट करना शुरू करते हैं। दन दिन दान देवी में क्या क्या चीजें होंगी, तो देखिएगा, पहला दन, दन का मतलब क्या है बता चुके हैं, दन मतलब सुमित्रा नंदन, सुमित्रा नंदन है ना, तो सुमित्रा नंदन पंत, सुमित्रा नंदन पंत। फिर दूसरा क्या हो जाएगा, दूसरा दन दिन, दिन मतलब दिनकर, दिनकर मतलब रामधारी सिंह दिनकर। अब देखिएगा, जैसे मैंने हिंदी साहित्य का पुरस्कार लोगों को याद करवाया बच्चों, वैसे ही यूट्यूब पर मेरे ही, मेरे ही ट्रिक जो हमने बनाई उसको लोगों ने चाप दिया और बता दिया देखो मैंने बनाई है। अभी देखिएगा पूरे gyanpith puraskar आप पूरे देख लीजिएगा, किसी की ट्रिक नहीं है ये, किसी की नहीं है। अभी जैसे मैं बना दूंगा, अब जो जो हमको फॉलो करते हैं वो सब बना देंगे और बड़े खुश होंगे कि मैंने किया है। अरे भाई बनाना तो आप क्या करिए, आप अपने चैनल पे हमारा ही वीडियो उठा के डाल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। आप यही वीडियो उठा के मेरा डाल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, लेकिन चुराओ नहीं। आगे, है ना, हम कभी कॉपीराइट नहीं बेच सकते आपको। आगे बढ़ते हैं, रामधारी सिंह दिनकर। फिर इसके बाद दान, दान का मतलब सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, सच्चिदान है ना, सच्चिदानंद, दानंद है ना, तो सच्चिदा, सच्चिदानंद हीरानंद है ना, वात्स्यायन अज्ञेय। तो आपने क्या देखा यहां पर, आपने यहां देखा दिन, आपने यहां देखा दन, है ना, आपने यहां देखा, एक सेकंड बच्चों, आपने यहां देखा दन, आपने यहां देखा दिन और आपने यहां देखा दान, है ना। तो दन दिन दान हुआ। अब इसके बाद चौथे पे आते हैं। अब चौथे पे देवी, देवी का मतलब क्या है, है ना, महादेवी, देवी का मतलब क्या? महादेवी। निहार, रश्मि, नीरजा, यामा, सप्तपर्णा, दीप शिखा, अतीत के चलचित्र, आधुनिक काल की मीरा, कौन है? महादेवी वर्मा। इनको यामा के लिए साहित्यिक पुरस्कार भी दिया गया था। साहित्य अकादमी पुरस्कार पूरा याद करवाया है हमने, अभी नहीं देखा तो पहली फुर्सत में जाके साहित्य अकादमी पुरस्कार याद करने की ट्रिक जरूर देख लीजिएगा। बात समझ में आ रही है? चलिए महादेवी वर्मा बंद कर दीजिए इसको, महादेवी वर्मा। इसके बाद नर, नर में आते हैं। नर का मतलब क्या हो जाएगा? नर, नर का मतलब क्या हो जाएगा बच्चों? नर का हो जाएगा नरेश मेहता। नर का मतलब क्या हो जाएगा? नरेश मेहता। अब निर, निर का मतलब क्या हो जाएगा? निर्मल वर्मा, निर्मल वर्मा। और नार, नार का मतलब क्या हो जाएगा? नार का मतलब हो जाएगा नारायण, यानी कौन नारायण? कुंवर नारायण। इसको और नीचे लिख देते हैं, इसको हम ऐसे लिख देते हैं, ऐसे क्या हो जाएगा? कुंवर नारायण। तो ये छह हो गए। छह के बाद हमने यहां लिख दिया सातवें, सातवें लिख दिया। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं, है ना। तो यहां देखेंगे एक दो तीन चार पांच छह सात, सात के बाद आठवें व्यक्ति हो जाएंगे अमृत, अमृत से हो जाएंगे अमृतकांत, अमृत से हो जाएंगे अमृतकांत, अमृतकांत, कांत। नौ, नौ लाल, लाल से हो जाएंगे श्री लाल शुक्ल, श्री लाल शुक्ल। के द्वार, के द्वार का मतलब क्या है? के द्वार, के द्वार का मतलब है केदारनाथ अग्रवाल। केदार का मतलब है केदारनाथ अग्रवाल। के द्वार मतलब केदारनाथ अग्रवाल, ये हो जाएंगे दसवें नंबर के, ठीक है ना। ये कौन से नंबर के हो जाएंगे? ये हो जाएंगे दसवें नंबर के। सोए मतलब सोबाती, सोए मतलब सोबाती, कृष्णा सोबाती, सोए मतलब सोबाती, कृष्णा सोबाती, ये ग्यारह हो जाएंगे। तो इन दोनों को अमृतलाल, अमृतकांत और श्रीलाल को एक साथ मिला था। इन दोनों को क्या हुआ था बच्चों? एक साथ मिला था, इसलिए हमने एक साथ लिखे। तो टोटल ग्यारह व्यक्ति हैं। अब समय कैसे याद करें भैया, समय कैसे याद करें? समस्या तो यही आ रही है सर, समय कैसे याद करें? सूत्र आपने बताया, सूत्र आपने बताया, सूत्र बताया दन दिन दान देवी, दन दिन दान देवी, ये सूत्र बताया। फिर आपने बोला नर निर नार, फिर आपने बताया अमृत लाल के द्वार पर सोए, अमृत लाल के द्वार द्वार, सोए। चलिए तो अब देखिएगा कैसे याद करना है। आपको इतना तो पता है, इतना तो आपको पता है कि दन मतलब क्या है, सुमित्रा नंदन पंत, इनको मिला था 1968 में। उनको कब मिला था? 1968 में। आप एक काम क्या करिए, अड़सठ में, और सोए मतलब सोबाती, सोबाती को मिला था 2017 में। अब देखिए कैसे याद करते हैं, आपको चार का क्रम याद करना है। क्या बच्चों? चार का क्रम। तो 2017 में चार घटा दो तो कितना आ जाएगा? आप कहेंगे 2013। बहुत बढ़िया। फिर 2013 में पीछे से निकलिए, 2013 में फिर से चार घटा दो तो आपका हो जाएगा 2009। बहुत बढ़िया। फिर 2009 में फिर से चार घटा दो, फिर आपका आ जाएगा 2005। बताओ याद हुआ? याद हुआ? अभी हम लोग क्या करें, पीछे से कर रहे थे तो घटा रहे थे, अगर आगे से करेंगे तो जोड़ना पड़ेगा। अड़सठ में चार जोड़ दो, उन्नीस सौ बहत्तर, बहत्तर। क्या ये बात समझ में आई? तो आगे से हमने उन्नीस सौ अड़सठ में चार जोड़ा और पीछे से चार बार क्या किया, चार घटाया। अब बचता है हमारे पास दान, देवी और नर, ये बच जाते हैं। अब यहां पर आप शुरुआत में चाहे चार छह चार याद कर सकते हैं कि पहले हमें चार का गैप देना था, है ना, तो अड़सठ चार बहत्तर, है ना, और एक से, एक सेकंड, इसके बाद आपको छह का गैप देना है तो बहत्तर छह अठहत्तर, बहत्तर छह अठहत्तर। इसके बाद आपको गैप देना है, है ना, चार का। जैसे यहां पे सूत्र लिखा ना चार छह चार, तो पहले आपको चार जोड़ना था अड़सठ चार बहत्तर, फिर आपको छह जोड़ना था, है ना, बहत्तर छह अठहत्तर, फिर आपको चार जोड़ना था, फिर आप चार जोड़ेंगे कितना हो जाएगा उन्नीस सौ बयासी। बस अब बचा क्या है, ये भी बच गया है, तो ये और ये बच गया है, तो इसको बेटा सीधे सीधे याद करना पड़ेगा, है ना, दस जोड़ना पड़ता है सीधे सीधे, उन्नीस सौ बानवे, और फिर जोड़ना पड़ेगा सात, उन्नीस सौ निन्यानवे। तो आपको मैंने देखो ये लास्ट के चार तो याद करवा दिए, लास्ट के चार और शुरू के तीन आपने याद कर लिए। यानी आपने शुरुआत का सूत्र क्या था चार सौ चौसठ और लास्ट क्या था चार सौ चवालीस, है ना। यानी अगर आप चार सौ चवालीस याद रखेंगे तो आपको ये चार याद हो जाएंगे, चार सौ चौसठ याद रखोगे तो एक दो एक दो तीन, है ना, और चार, यानी चार ये चार ये, आठ याद हो जाएंगे। समझ में आ गया बच्चों? आप लोग आठ याद कर लेंगे। अगर चार सौ चौसठ करेंगे तो अड़सठ चार बहत्तर, बहत्तर छह अठहत्तर, अठहत्तर चार बयासी, फिर इसका दस और फिर सात, है ना, बानवे निन्यानवे। लेकिन नहीं, अगर नहीं याद करना तो लास्ट में सत्रह में चार, चार घटाया, फिर चार घटाया, फिर चार घटाया, फिर चार घटाया, तो उधर पांच तक आ गए। तो देखो कितनी आसान तक है, चार सौ चौसठ लास्ट का चार सौ चौवालीस, बीच के दो बचेंगे, बीच के दो बचेंगे बानवे, और बानवे के बाद आपका निन्यानवे। अब देखेंगे आगे बढ़ते हैं, अब देखेंगे कृतियां क्या है, कृतियां। अब देखिएगा 1982 के बाद, यानी महादेवी वर्मा, महादेवी वर्मा, महादेवी वर्मा से पहले पहले की हम लोग बात करेंगे, है ना। अब बताइए, अच्छा साहित्य अकादमी पुरस्कार महादेवी वर्मा जी को साहित्य अकादमी पुरस्कार किसके लिए मिला था? बताया भी है हमने आपको, हमने आपको बताया भी है, तो जल्दी से आप हमको बताएंगे फटाक से। तो यहां पर देखिए सुमित्रा नंदन पंत, तो सुमित्रा नंदन पंत को किसके लिए मिला था? सुमित्रा नंदन पंत जी को किसके लिए मिला था? फिर आप बताएंगे सुमित्रा नंदन पंत के बाद दिनकर, रामधारी सिंह दिनकर जी को किसके लिए gyanpith puraskar मिला? अब आपके दिमाग में आता है सर सुमित्रा नंदन पंत तो हम समझ में आते हैं कि चिदम्बरा है, सुमित्रा नंदन पंत का लोग चिदम्बरा तो समझ जा रहे हैं, सुमित्रा नंदन पंत का जो लोग हैं वो चिदम्बरा समझ जा रहे हैं, चिदम्बरा। और रामधारी सिंह दिनकर का सोचते हैं कि सर क्या लगाना है, वो लगा देते हैं संस्कृति के चार अध्याय, जबकि संस्कृति के चार अध्याय की जब बात करेंगे तो हम लोग साहित्य अकेडमी पुरस्कार की बात करेंगे, ठीक है ना। तो रामधारी सिंह दिनकर की जब बात करेंगे तो यहाँ पर उर्वशी की बात करेंगे, किसकी बात करेंगे? उर्वशी की। और जब यहाँ पे बात करेंगे दान की, मतलब सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी की बात करेंगे तो हम लोग किसकी बात करेंगे? तो हम लोग बात करेंगे भैया, तो हम लोग बात करेंगे किसकी? कितनी नावों में कितनी बार, कितनी नावों में कितनी बार, कितनी नावों में कितनी बार, समझ में आ गया। अब इसके बाद देवी की बात करेंगे तो यहां आ जाएगा महादेवी वर्मा। अच्छा अब एक बात बताइए, सच्चिदानंद या हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी को, अज्ञेय जी को साहित्य अकादमी पुरस्कार किसके लिए मिला था? तो आप कहेंगे आंगन के पार द्वार के लिए। किसके मिला था बच्चों? आंगन के पार द्वार के लिए मिला था, है ना, आंगन के पार द्वार के लिए मिला था, ठीक है ना। चलिए, महादेवी वर्मा जी को gyanpith puraskar यामा के लिए मिला, 1982 का यामा के लिए। तो बच्चों यहां तक हमने आपको बता दिया, यहां तक हमने आपको बात बता दी, तो ये आपको समय भी याद कर लिया आपने, और यहां पर आपने सूत्र भी याद कर लिया, उनकी रचनाएं भी याद कर ली। और 1982 की बात अब जिसको मिलेगा वो संपूर्ण कृति के लिए मिलेगा या संपूर्ण साहित्य के लिए मिलेगा। क्लास पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें, है ना। और हमको एक बार फिर बताइए साहित्य अकादमी पुरस्कार महादेवी वर्मा जी को किसके लिए मिला था, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, है ना। नहीं तो साहित्य अकादमी पुरस्कार पूरा याद करवाया है, उसको जरूर पढ़ लेंगे। Thank you very much.